आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन इस सेक्शन में आपके पास क्या है, टू मैचिंग लिस्ट है। आपके पास लिस्ट वन है जिसमें elements है, लिस्ट टू में उनकी कॉरेस्पॉन्डिंग वैलेंसी है। आपको मैच ऑफ द फॉलोइंग करना है, राइट। सो देखो, सबसे पहले आपको समझना होगा, अगर मैं वैलेंसी की बात करती हूँ, सो वैलेंसी बेसिकली आपका क्या होता है कि बेसिकली कितना चार्ज उस एलिमेंट पे प्रेजेंट होता है, राइट, क्लियर। सो चार्ज आपका क्या है, नेगेटिव भी हो सकता है और चार्ज आपका क्या है, पॉजिटिव भी। नेगेटिव तब होगा जब वो इलेक्ट्रॉन्स को क्या करेगा, अगर मैं बात करती हूँ, अगर वो आपके इलेक्ट्रॉन्स को क्या कर रहा है, गेन कर रहा है, तो उस पर नेगेटिव चार्ज होगा। अगर वो आपके इलेक्ट्रॉन्स को क्या कर रहा है, आपका लूज कर रहा है, तो उस पर पॉजिटिव चार्ज आएगा, राइट। सो अब देखो, अगर मैं बात करती हूँ इलेक्ट्रॉन गेन करने वाली स्पीशीज बेसिकली यूजुअली आपके नॉन मेटल्स होते हैं, नॉन मेटेलिक elements होंगे, राइट, और इलेक्ट्रॉन लूज करने वाले बेसिकली आपके मेटेलिक elements होंगे, fine. So first you have, यहाँ पर आपके पास क्या है, सोडियम, राइट। तो सोडियम बेसिकली आपका क्या है, एक मेटल है, और मेटल है सो इसकी टेंडेंसी होती है कि ये सिर्फ और सिर्फ आपका क्या है, एक ही इलेक्ट्रॉन लूज करना पसंद करता है, राइट। सो इस पे चार्ज होता है प्लस वन, क्योंकि इलेक्ट्रॉन लूज करेगा और मेटल है सो पॉजिटिव चार्ज। सेकंड हमारे पास क्या है, कार्बन। कार्बन की अगर मैं बात करती हूँ, देखो कार्बन वैसे आपका देखा जाता है कि इसकी वैलेंस शेल में से फोर ही इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, राइट। सो इसको चार ही इलेक्ट्रॉन्स चाहिए होते हैं अपनी स्टेबिलिटी के लिए, राइट। वन मोर थिंग, कोई भी एलिमेंट इलेक्ट्रॉन गेन या लूज इसलिए करते हैं क्योंकि उसे स्टेबिलिटी अटेन करनी है। सो कार्बन के केस में देखा जाता है कि उसकी वैलेंसी जो होती है वो फोर होती है, राइट। मतलब वैलेंसी बेसिकली आप ये भी कह सकते हो कि वो कितने बॉन्ड बना सकता है एक टाइम पर, तो कार्बन चार बॉन्ड्स बना सकता है एक टाइम पर, राइट। सो ये आपका एक टेट्रावेलेंट होता है, सो इसकी फोर वैलेंसी है। थर्ड अगर मैं बात करती हूँ सल्फर की, सो सल्फर के केस में आपको समझना होगा, सल्फर अगेन एक नॉन मेटल है, सो ये इलेक्ट्रॉन गेन करना पसंद करता है और ये दो इलेक्ट्रॉन गेन करता है। देखो आप पॉजिटिव नेगेटिव इग्नोर कर सकते हो क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन गेन करेगा तो डेफिनेटली इस पर नेगेटिव चार्ज आएगा, बट इसकी वैलेंसी क्या होती है, टू, राइट। मतलब माइनस टू दिखा सकते हो आप, बट दैट्स ऑन यू, आप मैग्नीट्यूड भी लिख सकते हो सिर्फ। सिमिलरली मैं अगर एल्यूमिनियम की बात करती हूँ, सो एल्यूमिनियम आपका एक मेटल होता है और ये तीन इलेक्ट्रॉन लूज करना पसंद करता है, तो इसकी वैलेंसी होती है थ्री, राइट। सो यहाँ से हमारे पास ऑप्शंस क्या हो गए, पी के लिए करेक्ट है आपका थर्ड, राइट, पी के लिए है करेक्ट थर्ड, कार्बन के लिए है आपका फोर, मतलब क्यू के लिए है फोर, राइट। सो मतलब ऑप्शन फोर हमारा जा रहा है, सल्फर के लिए हमारा वन था, आर के लिए वन और एस के लिए two, right. So option four correct होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।